नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सूरज अग्रवाल। आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel Gardening Is My Passion का हिंदी वर्सन। दोस्तों, अगर आप आपके पौधे में फंगस के लिए काफ़ी परेशान है, कोई भी तरह बैक्टीरिया के लिए या फिर एल्गी के लिए कोई भी इस तरह के प्रॉब्लम आपके बागान में आ रही है आपके पौधे में, तो एक सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ, ये आप घर में आसानी से बना सकते हैं, बहुत आसान है। इसमें दो चीज़ आपको मिला ली है। पहली चीज़ जो है ये बहुत कॉमन है, इसको हम नीला थोथा कहते हैं, नील तुतिया भी कहते हैं, Copper sulphate है, ब्लू विट्रियोल। ये आसानी से कोई भी हार्डवेयर की दुकान में मिल जाती है। और दूसरी चीज़ है ये लाइम, ये चूना है, पान के खाने के जो चूना है, ये जो चाय चूना है Calcium hydroxide इसका केमिकल नाम है। इस तरह का चूना आप ले लें। ये दो आइटम मिला के आप जो आप एक कोई भी पाउडरी मिल्ड्यू हो, डाइनी मिल्ड्यू हो, कोई भी तरह का फंगस का प्रॉब्लम हो, बैक्टीरिया का प्रॉब्लम हो या फिर एल्गी का प्रॉब्लम हो, आपको सारे ख़त्म कर देगा ये। आप पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि आपको मैं बताने वाला हूँ किस तरह से इसको अप्लाई करना है, किस तरह से इसको बनाना है, इसका डोजेस क्या है और कितने कितने बार इसको प्रयोग करना है, पूरा जानकारी मैं दूँगा आपको। ये देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे एल्गी हो गई है, सारे मैं दूर करके दिखाने वाला हूँ आपको इस सॉल्यूशन से। पहले आपको क्या करना है, इसमें कोई भी प्लास्टिक के या लकड़ी के बर्तन ले ले, कोई प्लास्टिक के बकेट ले ले, ये सबसे अच्छा रहेगा। बारह घंटा पहले आपको ये घोल के बनाना है। उसके बाद अगर आपको प्रयोग करना है तो ये फ्रेशली प्रिपेयर्ड आपको बना के इसको प्रयोग करना है। ये देखिए मैंने लिया, ये देखिए नीला थोथा है, ये फिर Copper sulphate इसको कहते हैं। 500 सौ एम एल पानी में आपको इसको देना है पाँच ग्राम। और ये है लाइम जिसको हम चूना कहते हैं, ये चूना आपको देना है छः ग्राम पाँच सौ एम एल पानी में। बारह घंटे पहले आपको भिगो के रखना है। ये पाँच सौ एम एल पानी में मैंने भिगो के रखा है। ये छः ग्राम चूना है, चूने का पाउडर है, ये पान में खाने वाला चूने का पाउडर। इसको आप घोल ले बारह घंटा पहले अलग से। ये प्लास्टिक की बोतल में होनी चाहिए या फिर कांच की बोतल में। और ये देखिए दूसरा ये है नीला थोथा या फिर Copper sulphate का सॉल्यूशन, ये पाँच ग्राम मैंने मिलाया है पाँच सौ एम एल पानी में। ये भी बारह घंटे पहले मैंने भिगो कर रखा है ये गुलाब। अब इसको क्या करना है, जब आपको अप्लाई करना है आपको फ्रेश प्रिपेयर करना है, साथ साथ प्रिपेयर करके साथ साथ इसको अप्लाई करना है, क्योंकि आप इसको रख नहीं सकते। मिक्सचर करने के बाद आप इसको रख नहीं सकते। ये देखिए मैंने नीला थोथा का जो पानी है Copper sulphate का, ये मैं इसमें डाल रहा हूँ। डालने के बाद आप इसमें जो चूना का जो पानी है, ये पानी आप मिलाइए। इसको नाम है Bordeaux mixture या बोर्डेक्स मिक्सचर। ये फ्रांस में ईजाद हुआ था एंड ऑफ नाइनटीन सेंचुरी में, ये बोर्डेक्स यूनिवर्सिटी से आविष्कार हुआ था। ये देखिए चूना का पानी मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ। जब आप पानी डालें तो अच्छी तरह से इसको हिला लें, मिक्स कर लें अच्छी तरह से। और अगर आप मिक्स करने के बाद कोशिश करें कि कोई कपड़े से आप छान लें ताकि ये क्लॉग नहीं हो आपका स्प्रेयर। इस तरह से अच्छी तरह से पाँच छः बार अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद हो सके तो आप कोई कपड़े से छान ले, पतले कपड़े से। ये बोर्डेक्स मिक्सचर कहते हैं या Bordeaux mixture कहते हैं। काफ़ी पुरानी आइडिया है, लेकिन कोई भी फल के दुकान या सब्जी के या फिर कोई भी पौधा हो, इस तरह का जो आप ऑर्नामेंटल पौधा हो उसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मैं स्प्रेयर में डाल रहा हूँ।
और आप प्रयोग करने के पहले, अप्लाई करने के पहले इसको हमेशा इसको अच्छी तरह से सेक करते रहें, हिलाते रहें, ताकि ये आपका जो नोजल है स्प्रेयर का, इसको क्लॉग नहीं कर दे, बंद नहीं कर दे, क्योंकि इस तरह हमेशा आपको सेक करना है। और जहाँ पर भी आपका कोई भी तरह का फंगस का प्रॉब्लम है, और अप्लाई करने के पहले नाक और मुंह को अच्छी तरह से ढक ले, चश्मे से आपका आंखों को ढक ले, गॉगल्स से ढक ले, ताकि इसमें, क्योंकि ये काफ़ी कोरोसिव होता है ये मटेरियल, तो आप इस तरह से ये सॉल्यूशन कोरोसिव है, इसलिए आपको आँख और मुँह ढकना। ये नोजेल ख्याल रखिएगा कि ये बंद नहीं हो जाए, क्योंकि आप इसको अच्छी तरह से सेक नहीं करेंगे, हिलाएंगे नहीं तो नोजेल बंद हो सकता है। तो इस तरह से आप कपड़े से छान लेंगे तो नोजेल बंद नहीं होगा। ये देखिए मैं स्प्रेयर से दिखाता हूँ आपको, जहाँ जहाँ भी फंगस का प्रॉब्लम है। ये देखिए यहाँ पर एलोवेरा का प्लांट है, इसमें ऑल्टरनेरिया फंगस ब्लैक स्पॉट आ जाता है, गुलाब के ब्लैक स्पॉट हो, अंगूर की वाइन्स हो, पीच हो, एप्पल की वाइन्स हो, बेर हो, पौधे हो, उस तरह के पौधे, कोई भी फल के पौधे में काफ़ी अच्छे काम करते हैं इस तरह का। और भी कोई भी तरह के ऑर्नामेंटल प्लांट्स हो उसमें आप स्प्रे कर सकते हैं। सिर्फ महीने में आपको एक बार स्प्रे करना है। और ये देखिए यहाँ पर एल्गी है, काफ़ी सारे एल्गी में इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है इसको मैं स्प्रे कर देता हूँ। जहाँ जहाँ एल्गी है, जहाँ पर मॉसिस है वहाँ पर भी स्प्रे करूँगा। जहाँ पर बैक्टीरिया का प्रॉब्लम है, बैक्टीरिया साइड काफ़ी सारे यूज़ कर सकते हो, आपको इतनी केमिकल, कॉस्टली केमिकल खरीदने की जरूरत नहीं है। ये दो जो मैंने बताया, चूना का पानी और नीला थोथा का पानी, ये आप बना के प्रिजर्व करके रख सकते हैं। और जब आपको यूज़ करना है तब आप इसको फ्रेशली इसको मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद साथ साथ आप इसको यूज़ कर लें। इसको आप मिक्स करने के बाद आप इस स्टॉक नहीं कर सकते, इसको स्टेयर नहीं कर सकते। ये रहा पूरा तरीका आपका, तो मैंने बताया। आप आज ये आप इसमें बनाइए, आपका कोई भी बैक्टीरिया का प्रॉब्लम हो, फंगस का प्रॉब्लम हो, एल्गी का प्रॉब्लम हो, आपके बगान में नहीं रहेगा। ये होम गार्डन के लिए वरदान है आपके लिए। और ये आप ज़रूर आप आपके घर में आजमा के देखिए और मुझे आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आपका कैसा ये रिजल्ट था, क्योंकि ये Bordeaux mixture या Bordeaux mixture काफ़ी पुराना है और काफ़ी फलदायक है। आप कोई भी फल के पौधे में, फूल के पौधे में, ऑर्नामेंटल पौधे में ज़रूर काम करें। और महीनों में सिर्फ एक बार आपको प्रयोग करना, एक बार प्रयोग करें और दिन के जो धूप की टाइम हो उसी टाइम आप प्रयोग करें। जो क्लाउडी टाइम है जहाँ पर आपको बादल आते हो, बादल वाले दिन में प्रयोग नहीं करना है। तो उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया, पसंद आया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Gardening is my passion Hindi version में नया है तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरह के चैनल में वीडियो मैं लाता रहता हूँ। आपको चैनल में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।